कहानी भले ही कितनी अच्छी तुम रचलो बट अगर उसमें एक्टर एक्टिंग ना करे तगड़ा तो वह कहानी कहानी नहीं रहती यहां आता है विक्की कोसल वो इंसान जो कि अपने एक्टिंग पे एक सालों से काम करता आ रहा है वो कई मूवी जैसे कर चुका है जिसमें उसने अपना दबदबाद दिखाया है और यहां फिल्ड मार्थल सेम मानिक सौक के मूवी में भी उसने वैसा ही किया वही अंदाज उनका जो अंदाज था जो कि तुम पुराने वीडियो में देखते होगे वही रुतबा वही चाम स्क्रीन पे लाना कम बड़ी बात नहीं है बहुत टाइम लगता है किसी और के अंदाज को किसी और के वे ओफ वाकिंग वे ओफ टॉकिंग को कॉपी करने में और बहुत महनत लगती है और यह दिखता है जब वह महनत रंग लाता है ना तो वह दिखता है और विकी कॉसल वह दिखा रहे हैं कि यार मैं एक ऐसा एक बॉलिवूड मुवी जैसी नहीं होनी चाहिए वह ऐसा होना चाहिए कि तुम एक डॉकुमेंटरी बना रहे है उन पर यह वैसा ही लग रहा है यह वैसी ही फील दे रहा है सानिया मुरोत्रा इसमें सैम बहादुर जी की वाइफ के रोल में दिखेंगे हमें और उनका कुछ ज अच्छा ही जानते हो तो कितना कम मिला है उन्हें और एक रूतवा था उनका अगर तुम उनके बारे में पढ़ होगे तो वह रूतवा पता चलेगा तो मैं विकी कॉसल का एक्टिंग देखके मुझे बाकई काफी अच्छा लगा इसमें देखो मूवी ऐसी की देखनी में मज़ा आता है ना जो कि तुम्हें देखके लगे कि नहीं यार यह तो वही इंसान है रियालिटी में एक्टर इतना अच्छा एक्टिंग करें अभी ट्रेलर और मुवी आना बाकी है बट आई होप की बहुत पूही तगड़ा होगा थोरा सा बॉलीवूड का इंटर्टिं जाएगा तो वो सीन्स एक्सपेंसिव होती है तुमको एक्टर्स कास्ट करने पड़ते हैं तुमको जगे ढूणना पड़ता है इसमें हमें एज इंदिरा गांधी फातिमा सना सेक भी देखने को मिलेंगी और वो भी काफी टिक टाक लगी है इसमें एक डायलोग है कि सैनि लिए नहीं होता वो लोगों की रक्षा करने के लिए दुस्मनों को मारने के लिए होता है और भाई क्या गजब डायलोग है मुझे टीजर बहुत पहतरीन लगा तुम्हें कैसा लगा तुम कमेंट में ज़रूर बताना मिलते हैं किसी और मज़ेदार वीडियो में किसी और मज़ेदा टीजर या ट्रिलर के साथ तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक कर देना टेक केर बाई बाई